जय हिंद दोस्तों। तो बहुत बड़ी खुशखबरी निकल करके आ रही है नवोदय विद्यालय समिति की तरफ से। तो nvs के लिए रिक्रूटमेंट का आप काफ़ी समय से इंतजार कर रहे थे, तो साल 2024 की ये वैकेंसी आ गई है नवोदय विद्यालय समिति की, जो कि नॉन टीचिंग पोजीशंस पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट ड्राइव आपकी आउट हो चुकी है। तो इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स इस वीडियो में देखेंगे। आज की ही ये नोटिस है, कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी और जल्द ही आपको टीचिंग पोजीशंस पर भी वैकेंसीज देखने को मिलेगी। तो आप अपनी तैयारी को एकदम अंतिम आयाम दे दें और तैयारी में लग जाएँ। तो चलिए देख लेते हैं इसका डिटेल्स एक बार। देखिए यहाँ पर पहले कौन कौन से पोस्ट हैं। Recruitment of female staff nurse, जो कि आपका पहला पोस्ट होने वाला है। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का पद है यहाँ पर। उसके बाद देखिए असिस्ट ऑडिट असिस्टेंट है, लीगल असिस्टेंट है, जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर है, स्टेनोग्राफर है। उसके बाद कंप्यूटर ऑपरेटर है, केटरिंग सुपरवाइजर है, जूनियर सेक्रेटारिएट असिस्टेंट है। उसके बाद junior secretariat assistant JNV cadre, ठीक है। और उसके बाद electrician cum plumber, lab attendant, mess helper, multitasking staff, headquarter और आरओ कैडर में, और उसके बाद रीजनल ऑफिसेज में। उसके बाद जवाहर नवोदय विद्यालय, ठीक है। तो ये सारे आपके पोस्ट हैं, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं इसके बाद इंपॉर्टेंट डिटेल्स की। तो आ, इसके बाद देखिए हेडक्वार्टर और रीजनल ऑफिस में आपकी ये सारी वैकेंसीज हैं और जेएनवी में बाकी जो स्कूल्स होते हैं उसमें आपकी ये सारी वैकेंसीज हैं, ठीक है। चलिए अब इसके बाद देख लेते हैं सबसे पहले फीमेल स्टाफ नर्स के बारे में, जो कि ग्रुप बी का पोस्ट होने वाला है। इसके पोस्ट कोड वन है और इसमें टोटल वैकेंसी की बात करें तो 121 पदों पर वैकेंसी आपकी फीमेल स्टाफ नर्स की निकाली गई है, जिसमें कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं यूआर में यानी अनरिजर्व में पिचासी हैं, ईडब्ल्यूएस में बारह हैं, ओबीसी में बारह, एससी में दस, एसटी में दो, इस तरीके से ये वैकेंसी है। उसके बाद नीचे आएंगे तो असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का आपका पोस्ट है और ये भी ग्रुप बी का पोस्ट होने वाला है, जिसका पोस्ट कोड दो है, जीरो टू। कुल पदों की संख्या की बात करें तो पाँच पदों की संख्या है और जिसमें जनरल कैटेगरी में यानी यूआर में चार वैकेंसी है, ओबीसी में एक वैकेंसी है, नॉन क्रीमी लेयर। इसके बाद assistant audit assistant group B का पोस्ट, ये भी इसमें पोस्ट कोड तीन है इसका। और कुल पदों की संख्या की बात करें तो बारह वैकेंसी है, जिसमें यूआर में आठ है, ईडब्ल्यूएस में एक है, ओबीसी में एक, एससी दो, इस तरीके से। नीचे आइए junior translation officer group B का पोस्ट, पोस्ट कोड चार है इसका, इसमें कुल पदों की संख्या चार है और कैटेगरी वाइज आप वैकेंसी देख सकते हैं। लीगल असिस्टेंट का पोस्ट है जो कि ग्रुप बी का है, पोस्ट कोड जीरो फाइव है इसका, कुल पदों की संख्या एक है इसमें। स्टेनोग्राफर ग्रुप सी का पोस्ट है जिसमें कुल पदों की संख्या छः है, कुल तेईस पदों की वैकेंसी है, तेईस पदों पे यहाँ पे रिक्तियाँ हैं, जिसमें आपके यूआर में चौदह वैकेंसी, ईडब्ल्यूएस में दो वैकेंसी, ओबीसी में दो वैकेंसी, एससी में चार वैकेंसी और एसटी में एक वैकेंसी है। कंप्यूटर ऑपरेटर का भी पोस्ट है यहाँ पर एक, जो कि ग्रुप सी यानी लेवल फोर का पोस्ट है, जिसमें सात आपका जीरो सेवन पोस्ट कोड है, कुल पदों की संख्या मात्र दो है यहाँ पर। केटरिंग सुपरवाइजर ग्रुप सी का पोस्ट, पोस्ट कोड जीरो एट है और इसमें कुल पदों की संख्या सेवेंटी एट है यहाँ पर, जिसमें यूआर में आपके चौवालीस सीट हैं, ईडब्ल्यूएस में सात, ओबीसी में तेरह, एससी दस, एसटी चार। अगला वैकेंसी है junior secretariat assistant group C का पोस्ट है और ये आपका पोस्ट कोड इसका जीरो नाइन है। काफ़ी अच्छी वैकेंसी जूनियर सेक्रेटारिएट असिस्टेंट, इसमें इक्कीस पदों पे आपकी ये रिक्तियाँ हैं, जिसमें यूआर में तेरह सीट है।
नीचे आइए, उसके बाद junior secretariat assistant group C का पोस्ट जो कि जेएनवी कैडर में है, ऊपर वाला जो था वो हेडक्वार्टर और रीजनल ऑफिस में था। तो जेएनवी कैडर में कुल पदों की संख्या आप देखें यहाँ पर, जो कि काफ़ी ज़्यादा अब तक की सबसे ज़्यादा वैकेंसी आपको जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट में दिख रही है। 360 पदों पर वैकेंसी, जिसमें यूआर में 145 है, उसके बाद 36 वैकेंसी आपकी है ईडब्ल्यूएस में, और ओबीसी में आपकी वैकेंसियों की संख्या की बात करें तो छियासी है, एससी में 67 है और एसटी में 26 पदों की वैकेंसी, कुल मिलाकर 360 है। इसके बाद इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर की वैकेंसी जो कि ग्रुप सी का ही पोस्ट है, पोस्ट कोड इसका 11 है और कुल पदों की संख्या 21 है, सॉरी 128 है, जिसमें यूआर में पचहत्तर वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस में 12 है, ओबीसी 15, एससी 23 और एसटी में 3 वैकेंसी है। उसके बाद लैब अटेंडेंट ग्रुप सी का पोस्ट, पोस्ट कोड इसका 12 है, जिसमें एक सौ इकसठ पदों पे वैकेंसी है। तो आप वैकेंसीज देखते जा रहे हैं, अच्छी वैकेंसीज है। मेस हेल्पर ग्रुप सी का पोस्ट है, जिसमें आप पदों की संख्या की बात करें तो कुल मिलाकर के 442 पद हैं आपके मेस हेल्पर में, जिसमें आप 216 यूआर में देखिए, ईडब्ल्यूएस में 44 है, ओबीसी में 43 है, एससी में 106 और एसटी में 33 पदों की रिक्तियाँ हैं। उसके बाद एमटीएस का जो आपका पोस्ट है, जो कि टेंथ लेवल का होता है, ग्रुप सी का ही पोस्ट है, पोस्ट कोड इसका 14 है और इसमें कुल पदों की संख्या की बात करें तो मात्र 19 है और इसमें यूआर में 11 है, ईडब्ल्यूएस में 2 है, ओबीसी में 4 है, एससी में 2 है। अच्छी वैकेंसीज होती है, जो लोग इनके लिए क्वालिफिकेशन रखते हो जरूर इसके लिए अप्लाई करें, ठीक है। नवोदय विद्यालय में जो सेंट्रल गवर्नमेंट का आपका जॉब होने वाला है और काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, ये कुछ देख लेंगे आप, एब्रीविएशन है, इनके फुल फॉर्म दिए हुए हैं। अब चलिए अब एक एक eligibility criteria, age limit, pay scale सारी चीज़ें देखते चलेंगे। जो ग्रुप बी का पोस्ट था आपका, जो कि सबसे पहला था female staff, post code zero one, female staff nurse का, ये एक पे लेवल सेवन का पोस्ट होने वाला है, जिसमें आपका बेसिक पे चौवालीस हज़ार नौ सौ है, ठीक है, और इसमें आपका पैंतीस साल मैक्सिमम एज लिमिट रखा गया है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास बीएससी ऑनर्स हो नर्सिंग में तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। Regular course in BSc nursing from recognise university तो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देख लेंगे। इसके बाद जो पोस्ट नंबर बी है, देखिए ये भी ग्रुप बी का पोस्ट है आपका, पे लेवल सिक्स का इसमें सैलरी होने वाला है, जो कि आपका पैंतीस हज़ार चार सौ बेसिक पे होगा। उसके बाद इसकी एज लिमिट की बात करें तो इसमें एज लिमिट है आपका between twenty three to thirty three years, तो मिनिमम एज लिमिट आपकी इसमें रखी गई है तेईस साल और मैक्सिमम तैंतीस साल है। और ये असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का पोस्ट है, जिसमें आपके पास बैचलर्स हो किसी भी सब्जेक्ट में, आपके पास तीन साल का ग्रेजुएशन होना चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये इसेंशियल क्वालिफिकेशन है। और यहाँ पर देखिए तो आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस भी आपसे मांगा जा रहा है और ये एक इसेंशियल क्वालिफिकेशन है, तो आपके पास एक्सपीरियंस है तो ही अप्लाई करें आप इसके लिए। तो ये एक ड्रॉबैक है इस वैकेंसी का कि तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है एडमिनिस्ट्रेटिव या financial matters in central government autonomous organisation under the central government, ठीक है। उसके बाद ऑडिट असिस्टेंट का पोस्ट है, जो कि पोस्ट कोड थ्री था जिसका, इसमें क्वालिफिकेशन बीकॉम मांगा जा रहा है किसी भी यूनिवर्सिटी से, पे लेवल सिक्स का ये भी पोस्ट है, अठारह से तीस साल आपकी एज लिमिट है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन में देखिए आप यहाँ पर बीकॉम है और उसके बाद डिजायरेबल में तीन साल का एक्सपीरियंस है, तो यहाँ पे एक्सपीरियंस मैंडेटरी नहीं है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है फिर भी आप ज़रूर इसमें अप्लाई करें, ठीक है, आप अप्लाई कर सकते हैं कंप्लीटली। उसके बाद नेक्स्ट वैकेंसी देखिए जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर का है, जिसमें पोस्ट कोड फोर था, ये भी लेवल सिक्स का ग्रुप बी का पोस्ट था, इसमें बत्तीस साल आपकी मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो मास्टर्स डिग्री हो आपके पास किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी में, in Hindi with English as a compulsory subject, ठीक है, और या फिर इलेक्टिव सब्जेक्ट और as a medium of examination at the degree level, ठीक है। बाकी आप और करके आप यहाँ पे काफ़ी सारे क्वालिफिकेशन देख सकते हैं, इनमें से कोई भी क्वालिफिकेशन अगर आपके पास है तो आप इस पद के लिए ज़रूर अप्लाई करें, ठीक है। बाकी आप डिटेल्स जानना चाहते हैं, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। लीगल असिस्टेंट का पोस्ट है, ठीक है, ये भी लेवल सिक्स का ग्रुप बी का पोस्ट है। तेईस से पैंतीस साल आपकी एज लिमिट यहाँ रखी गई है, लॉ में डिग्री है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तीन वर्षों का अनुभव भी इसमें मांगा जा रहा है। स्टेनोग्राफर का पोस्ट देखिए, जो कि ग्रुप सी का पोस्ट है, लेवल फोर का है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ बेसिक पे होगा, ठीक है। उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से सत्ताईस साल आपकी उम्र सीमा रखी गई है, जिसमें आपने ट्वेल्थ का रखा हो किसी भी बोर्ड या यूनिवर्सिटी से। और उसके बाद इसमें आपका एक स्केल टेस्ट भी होगा जिसमें डिक्टेशन होगा टेन मिनट्स का, जिसमें एटी वर्ड्स पर मिनट के हिसाब से आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। ट्रांसक्रिप्शन में देखिए फिफ्टी मिनट्स जो कि इंग्लिश का होगा, सिक्सटी फाइव मिनट्स आपका हिंदी का ऑन कंप्यूटर। कंप्यूटर ऑपरेटर का अगला पोस्ट है, पोस्ट नंबर जी देखिए, पोस्ट कोड सेवन है इसका, ये भी पे लेवल फोर ग्रुप सी का पोस्ट है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ बेसिक पे होगा, अठारह से तीस साल उम्र सीमा है इसमें। आपके पास बी सी ए या बी एस सी हो कंप्यूटर साइंस I T में तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी तो बी बी टेक है आपके पास कंप्यूटर साइंस या I T में तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगला post care taking care taking supervisor है, तो इसके बारे में डिटेल्स आप आराम से देख सकते हैं। लेवल फोर का पोस्ट है, पे मैट्रिक्स में पैंतीस साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। आपके पास बैचलर्स डिग्री हो होटल मैनेजमेंट में तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगला पोस्ट देखिए जूनियर सेक्रेटारिएट असिस्टेंट है और ये पे लेवल टू का पोस्ट है, ग्रुप सी का, अठारह से सत्ताईस साल एज लिमिट रखी गई है। ट्वेल्थ क्लास आपने कर रखी है किसी भी यूनिवर्सिटी से तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यानी तो आप देखिए pass plus two level plus two level of senior secondary from C B S E या state board with secretarial practices and office management as vocational subject, ठीक है। तो आपने जस्ट ट्वेल्थ का रखा हो और थर्टी वर्ड्स पर मिनट की स्पीड है आपके पास तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है और इसके बाद और कुछ इसमें नहीं चाहिए, बाकी डिजायरेबल में कुछ कंडीशन है, आप इनको आराम से रीड कर सकते हैं। Junior secretariat assistant J N V cadre, ठीक है, तो वो हेडक्वार्टर में था, ये जे एन वी कैडर में है। सेम क्वालिफिकेशन यहाँ पे भी है। Electrician cum plumber tenth class हो आपके पास और I T I हो इलेक्ट्रीशियन या वायरमैन में तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दो वर्षों का अनुभव भी मांगा जा रहा है इसमें। लैब अटेंडेंट का पोस्ट है, ठीक है, तो इसमें देखिए क्लास टेंथ हो आपके पास with diploma in laboratory technique तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। मेस हेल्पर की वैकेंसी है, क्लास टेंथ का रखा हो आपने और पाँच साल का आपके पास अनुभव हो रेसिडेंशियल ऑर्गेनाइजेशन में किसी भी आ, या फिर स्कूल में आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस हो तो आप इसके लिए अप्लाई करें। एम टी एस का पोस्ट है, क्लास टेंथ का रखा हो आपने किसी भी बोर्ड से तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस रिलैक्सेशन की बात कर ले तो सेंट्रल गवर्नमेंट आप जानते होंगे एज रिलैक्सेशन प्रोवाइड करती है कैटेगरी वाइज, तो एस सी एस टी को पाँच साल का छूट मिलेगा अधिकतम उम्र सीमा में और O B C non creamy layer को तीन साल का। और for the post of mess helper कुछ कंडीशंस है जिसमें आपको एज रिलैक्सेशन दिया जा सकता है। एम टी एस के लिए जो एच ओ एच क्यू और आर क्यू यानी हेडक्वार्टर और रीजनल ऑफिस कैडर के लिए है, उसके लिए पाँच साल को जो nvs के ही एम्प्लॉयज़ हैं उनको पाँच साल की छूट है और बाकी आप तीन साल का कंटिन्यूस सर्विस है अगर आपके पास तो आप पाँच ये पाँच साल का एज रिलैक्सेशन क्लेम कर सकते हैं उसके बाद, ठीक है। डिसेबिलिटी वालों को और एक सर्विस मैन को भी यहाँ पर उम्र सीमा में छूट दी गई है। कट ऑफ डेट जो आपकी ये एज और क्वालिफिकेशन जो कैलकुलेट होगी वो क्लोजिंग डेट पे ही कैलकुलेट होगी, तो जो आपकी फॉर्म भरने की लास्ट डेट है उस दिन से ही ये सारी चीज़ें कैलकुलेट होगी।
उसके बाद नीचे आते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो आपको जानते ही हैं कि इसका कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होता है, यानी एग्जाम होगा आपका एक सीबीटी और उसके थ्रू ही आपका यहाँ पर सिलेक्शन होना है। ये आपके सेंटर्स होंगे जहाँ पे आपके आ, आपके जो एग्जाम सेंटर्स पड़ेंगे वो इन सभी जगहों पे पड़ेंगे। तो आप देख लें, जैसे आपको बिहार का देखना है तो बिहार में इन सभी जिला में आपके सेंटर आने के चांसेस हैं। तो ये सारी जगह आप देख लें। उसके बाद चलिए नीचे आते हैं, सेंटर देख लीजिए, सेंटर डिटेल्स आपने, तो आप अपने सिटी का डिटेल्स आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद नीचे आते हैं स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। तो यहाँ पर एक एक करके आपको हर पदों के लिए, आ, हर पोस्ट के लिए आपको स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन देखने को मिलेगा। तो उसकी डिटेल्स मैं इस वीडियो में नहीं देखने वाला हूँ क्योंकि अब वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो आप इसका डिटेल्स आराम से वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। अब असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का जो आपका एग्जाम होगा उसके लिए आपके इस तरीके से एग्जाम होंगे। क्वेश्चंस देख लीजिए कहाँ कहाँ से आएंगे। ऑडिट ऑडिट असिस्टेंट का पोस्ट है, इसमें आपके प्रश्न कहाँ से आएंगे, समय सीमा यहाँ पर मेंशन की हुई है। उसी तरीके से देखिए जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर है, उसमें क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आएंगे और कितने प्रश्न होने वाले हैं, सौ प्रश्न होने वाले हैं, ढाई घंटे का समय होगा। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मेंशन की हुई है, ठीक है। उसके बाद ऐसे ही करके आप हर पोस्ट का देख सकते हैं कि किसमें कितनी क्वालिफिकेशन मांगी जाए, सॉरी किसका एग्जाम पैटर्न कैसा है, ठीक है। तो आप हर चीज़ को यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नीचे आते हैं अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई ऑनलाइन ही करना है आपको। और उसके बाद नीचे आइए, नो एप्लीकेशन फ़ी, कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं है S C S T P W B D category के लिए, ठीक है। और उसके बाद एप्लीकेशन फ़ी की बात कर लेते हैं तो फीमेल स्टाफ नर्स के लिए हज़ार रुपये रखे गए हैं, general E W S O B C के लिए, ठीक है। और S C S T P W B D के लिए तो आप जानते हैं कोई फ़ीस नहीं है। प्रोसेसिंग फ़ी पाँच सौ है, एप्लीकेशन फ़ी कोई नहीं है, टोटल पाँच सौ उनको भी लगेगा, ठीक है। उसके बाद देखिए ये सारे जो पोस्ट है नीचे वाले, जो कि असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर है, ऑडिट असिस्टेंट है और बाकी जितने भी पोस्ट हैं उन सभी के लिए, बाकी सभी कैटेगरी के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर जनरल के लिए एप्लीकेशन फ़ी पाँच सौ है और प्रोसेसिंग फ़ी भी पाँच सौ है, कुल मिलाकर हज़ार रुपये की फ़ीस रखी गई है। और बाकी कैटेगरी के लिए के लिए पाँच सौ रुपये फ़ीस रखी गई है, ठीक है। चलिए अब नीचे आते हैं और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें, general instructions for candidates, negative marking आपका इस एग्जाम में होने वाला है, वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग आपका है। ये नोटिफिकेशन आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा, यानी तो हमारे टेलीग्राम चैनल से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वैकेंसी के बारे में डिटेल्स थी जो कि आपने देखा। तो कुल तेरह सौ सतहत्तर पदों पे ये वैकेंसी थी जिसका नोटिफिकेशन आज ऑफिशियल वेबसाइट पे नवोदय विद्यालय समिति के आउट हो चुका है। और कब से कब तक अप्लाई करना है, इसके ओपनिंग डेट और क्लोजिंग डेट के बारे में इस नोटिफिकेशन में जानकारी नहीं है, जो कि आपको बहुत ही जल्दी ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिफिकेशन के माध्यम से अपडेट कर दिया जाएगा, तो आप उसकी चिंता ना करें। रिक्रूटमेंट ड्राइव दो हज़ार चौबीस नॉन टीचिंग पोजीशंस के लिए ये नोटिस आउट हो चुका है, तो आप अपनी तैयारियों में लग जाएँ और इस वीडियो को शेयर करें उन लोगों को जिनके पास ये सारे Qualifications हैं। Thank you.